दोस्तो नमस्कार स्री अटल भीहरी बाचपेई जी के चंद लाइने जो हमें जीवन में हमेशा याद रखनी चाहिए आए देखते हैं उनका कुछ लाइने जो हमें अमल भी करना चाहिए जिन्दगी में कभी भी किसी को बेकार मत समझना क्योंकि बंद पड़ी घड़ी भी दिन में दो बार सही समय बताती है किसी की बुराई तलास करने वाले इनसान की मिसाल उन मक्खी की तरह है जो सारे खुबसूरत जिस्म को छोड़कर केवल जक्म पर ही बैटती है तूट जाता है गरीबी में वो रिस्ता जो खास होता है हजारों यार बनते हैं जब पैसा पास आता है मुस्करा कर देखो तो सारा जहां रंगीन है वरना वीगी पलकोत से तो आइना भी धुनला नजर आता है जल्द मिलने वाले चीजों जादा दिन तक नहीं चलती और जो चीज जादा दिन तक चलती है वो जल्दी नहीं मिलती बुरे दिनों का एक अच्छा फाइदा अच्छे अच्छे दोस्त परखे जाते हैं बिमारी खरगोस की तरह आती है और कच्छों की तरह जाती है जबकि पैसा कच्छों की तरह आता है और खरगोस की तरह जाता है छोटी छोटी बातों में आनन्द खोजना चाहिए क्योंकि बड़ी बड़ी तो जीवन में बहुत कुछ होती है ये सोच में हम इनसान की एक अकेला क्या कर सकता है पर देख जरा उन सूरज को जो अकेला ही तो चमकता है रिष्टे चाहे कितने ही बुरी हो उन्हें तोड़ना मत क्योंकि पानी चाहे कितना भी गंदा हो अगर प्यास नहीं बुजा सकता तो आग तो बुजा सकता है अब बफा की उमीद भी किस से करे भला मिट्टी के बने लोग कागज में बिके जाते हैं इंसान की तरह बोलना न आए तो जानवर की तरह मोन रहना अच्छा है जब हम बोलना नहीं जानते थे तो हमारे बोली बिना मा हमारी बातों को समझ जाती थी अगर आज हम हर बात पर कहते हैं छोड़ो भी माँ छोड़ो भी माँ आप नहीं समझेंगी सुक्र गजार हूँ उन तमाम लोगों का जिनोंने बूरे वक्त में मेरा साथ छोड़ दिया है क्योंकि उन्हें वरुसा था कि मैं मुसिवत से अकले ही निपट सकता हूँ सर्म की अमेरी से इज्जत की गरीबी अच्छी है जिन्देगी में उतार चड़ाव आना बहुत जरूरी है क्योंकि क्योंकि इसीजी में सिधी लाइन का मतलब मौत ही होता है रिष्टे आजकल रोटी की तरह हो गए है जरासी आँच तेज क्या हुई जल भुन कर खाक हो जाए जिन्देगी में अच्छे लोगों की तलास मत करो खुद अच्छे बन जाओ आप से मिलकर सायद किसी का तलास पूरी हो फ्रेंड्स अभी तक अगर आप हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो जरूर करना भुनना मत ओके थैंक यू